नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। गाइस, आज हम आपके लिए एक्सेल में कुछ नए Tricks लेके आए हैं। आज हम आपको सिखाने वाले हैं रनिंग Total निकालना, एक शीट का डाटा दूसरी शीट पे कॉपी करना विदाउट कट कॉपी, विदाउट किसी फॉर्मूले का यूज़ किए, किसी भी नंबर के साथ पीसीएस, केजी आदि यूनिट्स को ऐड करना ताकि जब भी उनकी कैलकुलेशन करने जाएं तो हम उनको कैलकुलेट कर सकें, और किसी भी डाटा के बीच में ब्लैंक सेल्स किस प्रकार से ऐड की जाती हैं, ये आज के हमारे टॉपिक होंगे। तो गाइस, बात करते हैं सबसे पहले हम रनिंग Total के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं आपसे कि क्या आपको रनिंग Total निकालना आता है? पहली बात, रनिंग Total होता क्या है? देखो, टोटल तो ये होता है, लाइक मैंने कोई भी वैल्यू लिखी, लाइक मैंने यहाँ पे कोई भी वैल्यू लिखी ट्वेंटी, थर्टी, और मुझे यहाँ पर इनका टोटल करना है, इक्वल सम ब्रैकेट ब्रैकेट बंद एंटर, ये तो हो गया टोटल। बट मैं बात कर रहा हूँ रनिंग Total की। रनिंग Total मीन्स मैं चाहता हूँ यहाँ पर फोर्टी लिखा हुआ जाए, बिकॉज ऑफ यहाँ पे फोर्टी है। मैं चाहता हूँ यहाँ पर जब भी मैं कुछ नई वैल्यू लिखूँ, लाइक मैं यहाँ पे लिखूँ फिफ्टी, तो यहाँ पर ऑटोमेटिक नाइन्टी आ जाए, क्योंकि forty plus fifty is equal to यहाँ पर क्या आ जाए नाइन्टी। कैसे आएगा ये ऑटोमेटिक नाइन्टी कैसे आएगा? तो गाइज इसे ही कहते हैं रनिंग Total निकालना। तो आइए समझते हैं इस टॉपिक को। गाइज मैंने किसी एम्प्लॉय की सेल यहाँ पे लिखी है, लाइक उसने संडे को कितनी सेल की है, और मैं चाहता हूँ जब भी वो मंडे की सेल करे तो संडे और मंडे की सेल का टोटल यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाए। जब वो ट्यूसडे की सेल यहाँ पर लिखे तो आपकी मंडे तक जितनी सेल हुई है और ट्यूसडे को जो सेल हुई है वो उसका टोटल यहाँ पर आ जाए कि टोटल सेल कितनी हो गई है। तो कैसे निकालें गाइस? सबसे पहले आपको यहाँ पर एक फॉर्मूला लगाना होगा। रनिंग Total निकालना बहुत आसान होता है, बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। रनिंग Total निकालने के लिए आपको सबसे पहले इक्वल करना है, सम करना है, ब्रैकेट। ब्रैकेट करने के बाद आपको सामने वाली सेल पे क्लिक करना है और गाइस सी ओ टू जो आपका ये आया है सेल पे क्लिक करने पर, इसके बीच में एक डॉलर का सिंबल लगा दें शिफ्ट के साथ फोर, ताकि ये वैल्यू फिक्स हो जाए। देन गाइज यहाँ पर आप कॉलन लगाएं और देन वापस इस सेल पे क्लिक कर दें, ब्रैकेट बंद। आ गया गाइज फोर्टी। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पर जैसे मंडे की सेल लिखूं, लाइक मैंने लिख दी मंडे की सेल फिफ्टी है, तो यहाँ पर ऑटोमेटिक नाइन्टी आ जाए। फिलहाल अभी हमने कोई फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई नहीं किया है। मैं इसी को नीचे तक ड्रैग कर लेता हूँ। Forty plus fifty is equal to ninety. मैं चाहता हूँ यहाँ पर जब मैं ट्यूसडे की सेल लिखूँ, लाइक मैं लिख दी ट्वेंटी, यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाए।
वन टेन, एक सौ दस आ जाए। लेकिन अभी तो मैं ड्रैग कर रहा हूँ, लेकिन मैं ड्रैग नहीं करना चाहता, तो आप क्या करिए, यहाँ से नीचे तक अपने फॉर्मूले को कॉपी कर लीजिए। वैल्यू आई है, कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पे लिखते जाएंगे। लाइक मैंने लिख दिया वेंसडे, वेंसडे लाइक थर्टी है, तो one ten plus thirty is equal to यहाँ पर आना चाहिए वन फोर्टी। आ गया गाइस, फिफ्टी लिखा मैंने, वन नाइन्टी आ गया। लाइक मैंने यहाँ पे ट्वेंटी लिखा कि भाई मेरी फ्राइडे की सेल ट्वेंटी है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा one ninety plus twenty is equal to two one zero, दो सौ दस आ गया गाइस। उसी प्रकार जब मैं सैटरडे की सेल यहाँ पे लिखता हूँ, सैटरडे की सेल मेरी फिफ्टी है, तो यहाँ पर आ जाएगा टू सिक्सटी। समझ आया गाइस? तो इसे कहते हैं रनिंग Total निकालना। मीन्स उस पूरे वीक में उस एम्प्लॉय ने दो सौ साठ सेल की है। कितना आसान है निकालना। अदरवाइज अगर मुझे देखनी होती कि भाई उस एम्प्लॉय ने Total सेल कितनी करी है, तो फिर मुझे यहाँ पर करना पड़ता उसका लाइक इक्वल सम ब्रैकेट, मैं इसको सम करता दो सौ साठ ही आया ना गाइस। लेकिन हमारे साथ साथ होता रहा और हमें पता चलता रहा कि आज तक हमने कितनी सेल कर दी। लाइक हमने मंडे तक कितनी सेल कर ली, ट्यूसडे टोटल कितनी होगी, वेंसडे तक टोटल कितनी होगी, थर्सडे तक टोटल कितनी होगी, फ्राइडे तक टोटल कितनी होगी और सैटरडे तक टोटल हमारी कितनी होगी, मतलब पूरे वीक में हमारी टोटल कितनी सेल हो गई। मीन्स इसे बोलते हैं रनिंग Total निकालना किसी भी वैल्यूज को। और जरूरी नहीं है कि आप इसको इसके लिए यूज करें, इस रनिंग Total के फॉर्मूले को आप किसी भी जगह पर जहां पर आपको आवश्यकता हो वहां पर आप इसका यूज कर सकते हैं। गाइज अब हम बात करते हैं copy data from one sheet to another sheet. Means एक शीट का डाटा दूसरी शीट पे किस प्रकार से कॉपी करते हैं। लाइक मैं चाहता हूँ गाइज इस शीट पे जो भी काम करूं वो काम मेरी दूसरी शीट पे ऑटोमेटिक आ जाए, मुझे कट कॉपी ना करना पड़े, कोई फॉर्मूला ना लगाना पड़े। तो कैसे होगा पॉसिबल ये? गाइज बहुत आसान है, आप कंट्रोल दबाइए अपने कीबोर्ड से और साथ में जिस शीट को आप लिंक करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर दीजिए। अब आपकी पहली शीट और दूसरी शीट आपस में लिंक हो गई है गाइस। आप एक शीट में जो भी लिखेंगे, लाइक मान लीजिए मैंने पहली शीट में लिखा कंप्यूटर, गाइस दूसरी शीट में ऑटोमेटिक आपको कंप्यूटर लिखा हुआ मिलेगा। मैं दूसरी शीट पे लाइक लिखा गाइस मॉनिटर, आप देखना पहली शीट पे आपको मॉनिटर लिखा हुआ मिलेगा, देख पा रहे हैं आप। लाइक मान लीजिए गाइस मैं दोनों सेलों को सेलेक्ट करके इस डेटा को रिमूव कर देता हूँ, आप देखिए यहाँ पर ये डेटा रिमूव हो गया है। समझ आया गाइस? तो ये होता है एक शीट का डाटा दूसरी शीट पे कॉपी करना। आप किसी भी शीट पे कोई काम करेंगे वो काम ऑटोमेटिक दूसरी शीट पे शो होगा। ये दोनों शीट आपस में लिंक है। अब गाइस मुझे इनके लिंक को हटाना है तो मुझे कुछ नहीं करना, सिंपली किसी अनदर शीट पे क्लिक करना। लाइक मैं तीसरी शीट पे क्लिक कर देता हूँ तो अब इनका लिंक आपस में हट गया है। मीन्स अब मैं इस शीट में कोई भी काम करूँ तो ये काम आपका इस शीट के अंदर नहीं मिलेगा। समझ आया दोस्तों, एक शीट का डाटा दूसरी शीट पे किस प्रकार से कॉपी करते हैं। अब हम बात करते हैं number with PCS, KG etcetera unit. Means मैं कहना क्या चाहता हूँ कि गाइज मैं चाहता हूँ जब भी मैं यहाँ पर कोई यूनिट लिखूं लाइक मैंने लिखा फॉर पीसीएस, मैंने लिखा फॉर पीसीएस, यहाँ पर मैंने लिखा सिक्स पीसीएस। तो यहाँ पर जब भी मुझे टोटल करना हो मैं इनका टोटल कर सकूँ। गाइज आप इन दोनों को सिलेक्ट करके ब्रैकेट बंद किया मैंने, आपको क्या लगता है कितना जवाब आएगा? सिक्स प्लस फोर टेन, नहीं जीरो। क्यों आया पता है? जीरो इसलिए आया दोस्तों क्योंकि ये एक टेक्स्ट वैल्यू है। जब भी आप किसी नंबर वैल्यू के साथ टेक्स्ट लिखते हो तो वो टेक्स्ट वैल्यू बन जाती है। और टेक्स्ट वैल्यू की पहचान क्या होती है गाइस, कभी भी अगर आप टेक्स्ट लिखिए, लाइक मैंने लिखा है AMROZ, ए मान लीजिए मैंने ए लिखा, तो गाइस हमेशा जो टेक्स्ट वैल्यू है वो सेल के लेफ्ट में रहती है, जबकि जो नंबर है वो हमेशा सेल के राइट में रहता है। लाइक मैंने लिखा दो, देखिए आपने देखा दो राइट में आ गया। मैंने यहाँ पे लिखा बी, ये लेफ्ट में रहेगा, लेकिन मैंने यहाँ पे लिखा फाइव तो ये राइट में आ गया। तो हमेशा जो नंबर होता है वो सेल के लेफ्ट में होता है, सॉरी सेल के राइट में होता है, और जो टेक्स्ट होता है वो हमेशा सेल के लेफ्ट में होता है। और अगर आप ऊपर देखें यहाँ पर तो आप देख रहे होंगे कि ये जो है ये लेफ्ट में है, मीन्स ये एक टेक्स्ट वैल्यू है। तो इस टेक्स्ट वैल्यू को नंबर वैल्यू में कैसे कन्वर्ट करें ताकि जब हम इनका यहाँ पर फॉर्मूला लगाने जाएं तो वो फॉर्मूले में वो वैल्यू आ जाए, और ये जब यहाँ पर हम टोटल करें तो टोटल में भी वो वैल्यूज को शो करे। क्योंकि लाइक, लाइक गाइस मैंने यहाँ पे लिखा फॉर पीसीएस, फॉर पीसीएस, और यहाँ पर मैंने लिखा भाई एक पीस का रेट हंड्रेड रुपीज़ है, तो फोर पीस का रेट कितना हो गया फोर हंड्रेड, तो ये ऑटोमेटिक आ जाना चाहिए। लाइक इस पर क्लिक किया गाइस मैंने, मल्टीप्लाई इस पर क्लिक किया, जवाब मुझे मिला हैश वैल्यू एरर, मीन्स ये गलत है। गाइस हमने आपको पहले बताया था हैश वैल्यू एरर कब आता है। हैश वैल्यू एरर तब आता है जब आप विदाउट किसी फंक्शन का यूज किए डायरेक्टली कैलकुलेशन करते हो, किसी नंबर वैल्यू को टेक्स्ट वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई ऐड करने की कोशिश करते हो, उस कंडीशन में हैश वैल्यू एरर आती है और ये हैश वैल्यू एरर आ गई है, मीन्स हमने गलत किया गाइस। और हम जानते हैं गलत क्यों है, क्योंकि ये टेक्स्ट है। तो इस टेक्स्ट को किस प्रकार से नंबर में कन्वर्ट करते हैं, तो आपको गाइस सबसे पहले अपने डेट, रो को, कॉलम को सेलेक्ट कर लेना है, उस कॉलम को जिसमें आपको यूनिट्स लानी है। देन उसके बाद गाइस आपको बहुत आसान है, आपको होम पे जाना है और होम में जाने के बाद यहाँ पर आना है, और यहाँ पर आने के बाद आपको कस्टम में जाना है। और गाइस कस्टम में आने के बाद यहाँ पर जो भी लिखा हुआ है उसको रिमूव कर देना गाइस, और आपको लिखना है जीरो इन्वर्टेड कॉमा स्पेस जो यूनिट आप यूज करना चाहते हो, लाइक के जी, पी सी एच, जो भी एक्स वाई जेड है। मैंने लिखा like guys P C, small letter में लेना चाहता हूं मैं, इन्वर्टेड कॉमा एंटर। और गाइस आपने देखा हमारी कमांड हमने दे दिया। लाइक अब मैं जब भी कोई वैल्यू लिखूंगा, लाइक मैं लिखा फोर, तो ऑटोमेटिक पीसीएस आ जाएगा, five PCS, six PCS, seven PCS. ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हम इनका टोटल करेंगे तो इक्वल सम ब्रैकेट, आप इन वैल्यूज को सिलेक्ट कर लीजिए, देन ब्रैकेट बंद कीजिए, एंटर करेंगे, टोटल हो गया गाइस। अब यहाँ पर लाइक दोस्तों मैं इनका लिख देता हूँ वैल्यू, लाइक मॉनिटर है, एक मॉनिटर का रेट है लाइक गाइस बारह सौ रुपये, सीपीयू का रेट है लाइक फोर थाउजेंड, माउस का रेट है लाइक हंड्रेड, प्रिंटर का रेट है लाइक पच्चीस सौ रुपये। यहाँ पर मैं चाहता हूँ उनका टोटल आ जाए तो इक्वल आप इस वैल्यू को मल्टीप्लाई कर दीजिए दोस्तों इस वैल्यू के साथ, आ गया दोस्तों। अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से ड्रैग कर लीजिए, आपकी कैलकुलेशन हो गई है। समझ आया दोस्तों? तो ये था दोस्तों हमारा आज का तीसरा टॉपिक। अब हम बात करते हैं add blank row between data. Means कब, जैसे मान लीजिए दोस्तों आप ये डेटा देख पा रहे हैं, इस डेटा में एक सेकंड दोस्तों थोड़ा सा समय लूंगा, एक सेकंड। थैंक यू दोस्तों, आपने वेट किया उसके लिए। एक्चुअली मैं लैपटॉप की बैटरी डाउन हो गई थी। ठीक है, तो हम बात करते हैं अपने टॉपिक के पास वापस। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये अपना जो डेटा है, ये डेटा काफ़ी नज़दीक नज़दीक है। मैं चाहता हूँ इनके बीच में गैप हो, एक एक रो का गैप। तो गाइस कैसे लाएंगे एक एक रो का गैप? यहाँ पे क्लिक करा, control plus, control plus row, then यहाँ पे क्लिक किया, control plus then row. Guys time लग जाएगा ऐसे तो, आसान तरीका निकालें, कंट्रोल जेड, जैसा था वैसे कर देते हैं। गाइस आपने देखा ये सीरियल नंबर लिखे हुए हैं सेवन तक, कोई नहीं, आप सीरियल नंबर वो लिख लीजिए वन टू थ्री फोर फाइव, आपको लिखने की आवश्यकता भी नहीं है। कंट्रोल दबा के कोने से ड्रैग कर लीजिए। अब गाइस सीरियल नंबर वाले कॉलम को हमने क्लिक कर लिया, डेटा पे जाना है, असेंडिंग कर देना है। आपने देखा गैप मिल गया, एक एक रो का गैप आपको मिल गया। तो गाइस इस प्रकार से आप अपने डेटा के बीच में ब्लैंक सेल ऐड कर सकते हैं। अब आपको इनको रिमूव करना बड़ा आसान है, सिर्फ एरो का कमाल है, रिमूव करते जाइए।
I think उससे तो आसान ही रहा आपका ये तरीका। तो गाइस ये थे आज के हमारे टॉपिक, कैसे लगे कमेंट्स में लिखना मत भूला करो दोस्तों। अच्छा लगे तो भी लिखा करो कुछ ना कुछ कमेंट्स, और अच्छा ना लगे तो भी कमेंट्स में दो कि सर आज का टॉपिक अच्छा नहीं लगा या डाउटफुल था या ये प्रॉब्लम रही, प्लीज़ बताया करो। एंड अगर आप किसी टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ आप उस टॉपिक के बारे में भी लिखिए ताकि हम उसको अपनी क्लास के अंदर ऐड कर सकें। और दोस्तों अगर मैं आपको बता दूं, आज का जो हमारा पहला टॉपिक था रनिंग Total, वो भी हमारे किसी व्यूअर ने ही कहा था कि सर हमें रनिंग Total के बारे में बताइए, तो वो टॉपिक हमने आज आपके लिए ऐड किया। उसी प्रकार से लास्ट टाइम हमने आपको एज कैलकुलेशन बताया, वो भी हमारे किसी व्यूअर ने ही कहा था कि आप एज, एज कैलकुलेट करना सिखाइए सर। तो टॉपिक अच्छा लगे दोस्तों तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें, और हमारे चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया तो प्लीज़ इसे subscribe कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलते रहें। Thank you दोस्तों, have a good day, bye bye.